हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल एक्जाम विथमी में आज यहां पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं रेलवे से रिलेटेड कुछ लेटेस्ट अपडेट के साथ तो देखिए यहां पर रेलवे ने यहां पर दी जो है अभ्यरतियों को द रहत भरी खबर 30 सितंबर को देखिए हो जाएगा एजेंसी का चैन और रेलवे द्वारा देखिए पहले से ही दस सुध्धी पत्रयां पर जारी किये जा चुके हैं और देखिए आज यूपी PCL से आने वाली है एक और बड़ी खबर तो यहां पर देखिए अगर आपने च खबर क्या है तो यहां पर देखिए संबीदा जैसी यहां पर बुरी खबर के बाद यहां पर देखिए रेलवे ने एक अच्छी खासी थोड़ी खबर रिलिच की है जिसमें कि देखिए एजेंसी को चैन को लेकर यहां पर बिरिस्तित यहां पर जनकारी सेर किया गया है त देखे रेलेवे की भरती परिच्छा यहाँ पर देने वाले भरतियों के लिए रहात भरी खबर है कि रेल मंत्राले ने NTPC और आइसोलेटिट परिच्छा आयोजित कराने वाली एजेंसी के चैन के लिए प्रक्रिया को यहाँ पर तेज कर दिया है तो जैसा कि आपको प्रिवीस वीडियो बताया गया था कि जो यहाँ पर सरकार के द्वारा जो रेल मंत्राले के ने जारिक किया गया था पर इजेंसी नियुक्त करने कि यहाँ पर प्रक्रिया जो 30 सितंबर पर पूरिक कर लिजाएगी यानि कि आपका यहाँ पर देखे एक्जाम बहुत ही जल्द से जल्द होने वाला है यहाँ पर एजंसी का चैन होने के बाद जो आपके एक्जाम सेंटर की यहाँ पर जो उनकी प्रोसेस प्रक्रिया चलेगी वो चलने वाली है वो अपना जो company लेगा tender वो अपने हिसाब से उसको देखेगा तो देखे इसके बाद जो पात्र पाई गई परिचा agency को यहाँ पर नियुक्ति पत्र जारी कर दिया जाएगा यानि कि जो agency इस tender को अपने अंडर में ले लेगा फिर उसको यहाँ पर नियुक्ति पत्र जारी कर तक्रियत थी इसको यहां पर बार बार जो है आगे एक्स्टेंड किया जा रहा था तो देखिए इस बार परंतु इस बार यहां पर अंतिम्तिती जारी कर दी गई है एसे में परिचाओं का एक्जाम होने की संभावना व्यक्त की जा रही है देखे रेल मंत्राले 15 दिसंबर से परिचाएं आयोजित कराने की घोसड़ा यहां पर पूरू में ही कर चुका है जैसा कि आपको प्रिवेस वीडियो में बताया जा चुका है परंतु देखिए अब तक तैय नहीं है कि पहल कि घोसड़ा यहां पर बन रही है फिलाल देखे रेलिवे की और से परिच्छा कारकरम भी घोसित नहीं किया गया है माना जा रहा है यहां पर देखे जो की एजंसी फाइनल होने के बाद परिच्छा की तितिथी यहां पर घोसड़ा जल्द ही करेगा तो देखिए इस बार कोरोना वाइरस की वज़े से देखिए इस बार विसेस इंतजाम रेलवे करेगा एकजाम को लेकर तो देखें रेलवे की ओर से जारी किये गए सुधी पत्र में इसपष्ट किया गया है कि यह परिच्छाएं कोबिड-19 के संक्रमण काल में आयोजित की जाएंगी एसे में हेल्थ प्रोटोकाल के ताथ सोसल डिस्टेंसिंग और अन्य सावधानिया जैसे सेनिटाइजर इत्यादी का यहाँ पर देखिए आपको जो है कि लेकर जाना होगा परिच्छाहाल में देखे परिचाएं देजभर में एक ही दिन और यहाँ पर देखे समय पर आयोजित कराएंगी तो देखे यहाँ पर जो परतोगी चातर हैं उनके लिए आपर देखे आच्छी खबर निकल कर आ रहे है रेलेवे के द्वारा बाकी आन ने जो देखे पूरु में यहाँ पर जानकरी दे गए थी यूपी गवर्मेंट के द्वारा कि जो भी अब उनके द्वारा जो सरकाई नोकरी होगी वो 5 साल समिधा पर रहेगी और हर 6 माँ पर यहाँ पर मुल्यांकन किया जाएगा और 60% से अगर मिनिमम मार्क साते हैं तो आपको यहाँ पर जॉब से बाहर कर दिया जाएगा तो उनके ऐसे अभी योजना बन रही है अभी कैबिनेट से पास नहीं हुआ है तो आप चिंतित नहों ऐसा होने नहीं दिया जाएगा और यहाँ पर देखिए आप चैनल पर अगर नहीं है तो चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजेगा और देखिए यहाँ पर 17 जो सितंबर को यहाँ पर देखिए राष्टी बिरोजगार दिवस मनाने की योजना चल रही है सभी परिछार्थी जो प्रतियोगी चात्र है उनके द्वारा और यहाँ पर देखिए कैंडल मार्च का भी आयोजन किया जा रहा है बालसन चौराहे से कैंडल मार्च को लेकर यहाँ पर जाना है सुबा चौराहे थक उसकी टाइमिंग क्या रहेगी आपको यहाँ पर बता दिया जाएगा आप सभी को यहाँ पर देखिए अभियंता दिवस की हर्दिक सुपकामना है और यहाँ पर देखिए हम लोगों के जो ट्वीटर कैंपेन है उसके तहट देखिए यहाँ पर आज जो की इंजिनियर सडे है इसमें देखिए सभी को यहाँ पर ट्वीटर पर क्या है कि हाई टेक स्पीक अप फार इंजिनियर्स और हाई टेक यूपी पी सिया लाइन मैं एक ताली सो दो एई जई दोजार पीस यहीं देखिए ट्वीटर पर आज यहाँ पर टेंड में लाना है तो देखिए टाइमिंग इनका आठ से बारह रखा गया है तो आपको देखिए यहाँ पर बारह के उपर हो रहा है लेकिन आपको यहाँ पर देखें ट्वीट लगातार जारी रखना है साउसो ट्वीट कम्स कम एक कंडिडेट्स को यहाँ पर साउसो ट्वीट करना है और अधिक साधिक वीडियो को आप सेर करिए जिससे कि सभी जो भी candidates हैं जो भी प्रतोगी चात्र हैं इससे जूड़ सकें और यहाँ पर अधिक सदिक Twitter का जो ये मसला है इसको आगे बढ़ा सकें और यहाँ पर जो 17 तारिक को हम लोगों की जो योजना है 17 सितंबर को राष्टी बिरुजगार दिवस मनाने की उसमें जो है इसमें वो सहयोग कर सकें तो friends ऐसे latest update पाने के लिए जुड़े रहेगा हमारे चैनल के साथ लाइक करिए, सेर करिए, सब्सक्राइब करिए, थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो